हेलो एवरीवन, सभी प्यारे बच्चों का अगेन वेलकम करता हूँ। फिर से एक स्पेशल क्लास करने वाले हैं आज। फर्स्ट पार्ट जिसका कल कर चुके हैं, जिसको बहुत प्यार मिला आपका, और सभी की रिक्वेस्ट यही थी कि इस क्लास को कंटिन्यू करें। देखिए, ये क्लास है आपके दिमाग से इंग्लिश का डर निकालने की। बड़े बड़े सेंटेंसेस, पाँच पाँच लाइन के बड़े बड़े सेंटेंसेस कैसे आप पढ़ते हुए दिमाग में ब्रेक करेंगे, उसका सही मीनिंग निकालेंगे, इस क्लास में मैं आपको सिखाता हूँ। और तरीका होगा सिखाने का बिल्कुल वैसा जिससे कि दसवीं क्लास का बच्चा भी बड़े सेंटेंसेस को पढ़ना सीख सके। तो चलिए बिना देरी के शुरू करेंगे। एक लाइक they दो फटाफट से क्लास को, एक शेयर दे दो उन बच्चों के साथ जिनको इंग्लिश में स्ट्रगल होती है। सेंटेंस आपके सामने है, एक नई स्ट्रक्चर है। With truck drivers abstaining from work, the government has promised to bring it into play only after consultations with all the All India Motor Transport Congress. बहुत आसान सेंटेंस है, लेकिन स्ट्रक्चर समझाने के लिए लाया हूँ ये। आगे देखोगे ये सेंटेंस थोड़े और कॉम्प्लिकेटेड होते जाएंगे। देखो, जब भी आपको ऐसा सेंटेंस मिले जिसमें लिखा हो विद, और विद के बाद में कोई नाउन रखा हो, चाहे सिंगुलर हो चाहे प्लूरल हो, और फिर देखना एक निशानी होगी उस नाउन के बिल्कुल बाद में रखी होगी वर्ब की आईएनजी फॉर्म। तो इस सेंटेंस की स्ट्रक्चर का मीनिंग होता है के साथ ही। इसका मीनिंग क्या निकला? साथ ही ट्रक ड्राइवर्स के एब्सटेन करने के वर्क से। एब्सटेन करना क्या होता है भाई? कल ही आपको बताया था, जो वर्ड आपको ना आता हो रीडिंग के दौरान आप उसको डिक्शनरी में सर्च करेंगे। एब्सटेन वर्ड का मीनिंग होता है, आप सर्च करो डिक्शनरी में, परहेज करना, किसी चीज़ से दूर रहना। तो ट्रक ड्राइवर्स के काम से परहेज करने के साथ ही या काम से दूर हो जाने के साथ ही, ठीक है। तो ये स्ट्रक्चर है विद के साथ में वर्ब की आईएनजी फॉर्म लगा के। अच्छा, हुआ क्या फिर? अब कोमा के बाद में सही जो मेन बात है वो शुरू होगी। हुआ ये कि सरकार प्रॉमिस कर चुकी है कि वो ब्रिंग करेगी इस चीज़ को into play. Bring something into play यानी किसी चीज़ को एनफोर्स करना, अमल में लाना, इम्प्लीमेंट करना। तो सरकार ने वादा किया कि हम इस चीज़ को इम्प्लीमेंट करेंगे, अमल में लाएंगे, और कब? सिर्फ बाद में, ओनली आफ्टर, और किसके? उन बातचीत के या कंसल्टेशंस के जो होगी इस यूनियन के साथ, All India Motor Transport Congress जिसका नाम है। तो सरकार ने ये बोला कि आप ठीक है काम छोड़ के बैठे हो ट्रक ड्राइवर्स, लेकिन हम आपको विश्वास दिलाते हैं, भरोसा दिलाते हैं कि ये कानून तभी लगेगा जब आपकी यूनियन से हम बातचीत कर लेंगे, उससे पहले नहीं लगाएंगे। चलो अब इसको ब्रेक करते हैं मेंटली। ये जो आपने ऊपर देखा with truck drivers abstaining from work, ये वही वाली स्ट्रक्चर है जो अभी आपको समझाई है। विद प्लस में प्लस में एक नाउन और प्लस में वर्ब की आईएनजी फॉर्म। मीनिंग आपने इसका निकाल लिया। सेंटेंस का सब्जेक्ट है द गवर्नमेंट यानी कि सरकार, और सब्जेक्ट की वर्ब है हैज प्रॉमिस्ड यानी सरकार ने प्रॉमिस कर दिया है।
अच्छा, ये जो आप आगे देख रहे हो, only after consultations with All India Motor Transport Congress, ये जो ओनली आफ्टर वाला पूरा फ्रेज है ना, ये बता रहा है वक्त को यानी टाइम को। सरकार कब लाएगी इसको इनटू प्ले? सोमवार को लाएगी, मंगलवार को लाएगी, अप्रैल में लाएगी, 2030 में लाएगी? नहीं, सरकार लाएगी जब सरकार बातचीत कर लेगी, कंसल्टेशन कर लेगी। तो जैसे सोमवार, मंगलवार, अप्रैल 2025 टाइम को बताते हैं, वैसे ही ये पूरा फ्रेज जो है वक्त को बता रहा है वर्ब के एक्शन की। इसको बोलते हैं एडवर्बियल फ्रेज ऑफ टाइम। याद नाम आपको नहीं रखना है, आपको इसका काम याद रखना है, ठीक है। जब कोई फ्रेज वर्ब के वक्त को बताए तो एडवर्बियल फ्रेज बन जाता है, वर्ब को परिभाषित करता है, वो जो है डिफाइन करता है। तो सरकार ने प्रॉमिस किया है बातचीत के बाद में ही कानून को लाने का। अब यहाँ पे एक ब्रेक्स लगाओ अपनी गाड़ी के। जो स्ट्रक्चर मैंने आपको समझाई, मोटी मोटी आपके दिमाग में गई, बैठ बैठ गई ना। अब मैं आपको ये समझाना चाह रहा हूँ कि ये जो वर्ब की आईएनजी फॉर्म है, जो स्ट्रक्चर का ट्रेडमार्क है, एक तो विद आएगा और साथ में वर्ब की आईएनजी फॉर्म आएगी। ये वर्ब की आईएनजी फॉर्म है क्या, टेक्निकल लैंग्वेज में इसको क्या समझें? देखिए, ये वर्ब की आईएनजी फॉर्म कुछ और नहीं है, ये एक पार्ट प्रेजेंट पार्टिसिपल एडजेक्टिव है। वर्ब जो ड्राइवर्स नाम का नाउन है उसके बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन दे रहा है। ड्राइवर्स जो कि एब्सटेन कर रहे हैं काम से, with truck drivers who are abstaining from work. तो एक नज़रिया तो है इसको देखने का ये। दूसरा नज़रिया क्या है? दूसरा नज़रिया ये है कि ये जो एब्सटेनिंग है, एब्सटेनिंग, ये इस विद प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है। थोड़ा आपको टेक्निकल लग रहा होगा, लेकिन मैं आपको समझाना चाह रहा हूँ, जो बच्चे टीचर बनना चाहते हैं, कल को एकेडमिकली इंग्लिश सीखना चाहते हैं, दो तरीकों से आप इसको बता सकते हैं। चाहे तो आप इसको ड्राइवर्स नाम के नाउन के लिए पार्टिसिपल फ्रेज बना दें, ड्राइवर्स वो जो एब्सटेन कर रहे हैं, ड्राइवर्स एब्सटेनिंग फ्रॉम वर्क, या चाहे आप इसको विद प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट मान लें। होपफुली ये विद वाली स्ट्रक्चर आपने मास्टर कर ली होगी, पैटर्न आपने समझ लिया। अब मैं इसी पैटर्न को थोड़ा और एडवांस लेकर के चलता हूँ नेक्स्ट स्ट्रक्चर में। आ, मज़ा आएगा आपको, सेंटेंस बड़े होते जाएंगे लेकिन आपके पास वो नज़र आ जाएगी हर टुकड़े को अलग से हैंडल करने की। अगले सेंटेंस पे बढ़ने के साथ इकतीस मार्च और लास्ट डे है टेक्स्ट बुक की सेल का मॉक टेस्ट पासिस पे दो सौ उन्नीस रुपये में पंद्रह महीने का मॉक टेस्ट पास, बारह का नहीं, पंद्रह महीने का मॉक टेस्ट पास टेक्स्ट बुक पे अवेलेबल है रात बारह बजे तक। मॉक टेस्ट पास के अंदर आपको सारे एग्जाम्स कंबाइन करके मॉक टेस्ट मिलते हैं सत्तर पचहत्तर हज़ार। SSC, banking, EPFO, steno, CPO, railways, defence, सबके सब एक साथ आ जाएंगे एक ही पैक में। इस पैक को आप लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ तीन सौ पचानवे में बाय कर सकते हैं प्रो वर्जन में, जिसमें आपको प्रीवियस ईयर पेपर्स भी मिल जाएंगे in the form of mock test.
पास का फ़ायदा लेने के लिए कमेंट सेक्शन में जाएं, जो भी आपको प्राइस दिखा रहा हो उस पर आपको लगाना है Coupon Code YT10। जैसे इस कोड को लगाएंगे आपका प्राइस घट के हो जाएगा दो सौ उन्नीस रुपये। उसी तरीके से प्रो वाला पास है, वहाँ भी आप इस कूपन को लगा करके प्राइस को थ्री नाइन्टी फाइव तक ला सकते हैं। इसमें life time validity up to three years आपको प्रो पास में मिल जाती है। कमेंट सेक्शन में लिंक है, if you haven't taken the benefit of the sale you can take it tonight. चलो जी, अगला वाला sentence, with truck drivers worried about the implications of section one zero six of the B N S abstaining from work. आगे वो सेंटेंस वैसा का वैसा ही है, जानबूझ के सेंटेंस को मैं वैसा ही रख रहा हूँ ताकि आप जो है एडिशनल चीज़ों को पकड़ पाओ। देखो इसमें सिर्फ आया एडिशनल ये ब्लू वाला box, worried about the implications of section one zero six of the B N S. वो ट्रक ड्राइवर्स जो वरीड हैं, परेशान हैं, वरीड यानी परेशान होना, वर्ब की थर्ड फॉर्म है वरी की, एडजेक्टिव है ड्राइवर्स के लिए। और अबाउट किसके बारे में, दूरगामी नतीजों के बारे में, फार फेस्ट रिजल्ट्स के बारे में, इम्प्लीकेशंस के बारे में, सेक्शन एक सौ छह के बी एन एस नाम के इस कानून के। बाकी सेंटेंस तो वही है। अब आपके दिमाग में सवाल आना चाहिए, सर ये वर्ब की I N G form इस विद के बाद वाले नाउन से दूर क्यों रख दी? भाई ये विद रखा, अभी आपने पैटर्न बताया था बाद में नाउन आएगा, फिर आनी चाहिए थी वर्ब की I N G form, वो पता नहीं कहाँ रखी है और बीच में वर्ब की थर्ड फॉर्म ले आए। तो देखो जी, इसको बोलते हैं multiple participle for a single noun. हुआ क्या, ट्रक ड्राइवर जो है ना, इसको बताने के लिए दो फ्रेजेज यूज़ किए गए हैं। ये वो ट्रक ड्राइवर्स भी हैं जो वरीड हैं यानी परेशान हैं, और ये वो ट्रक ड्राइवर्स भी हैं जो एब्सटेनिंग फ्रॉम वर्क भी कर रहे हैं। मैं इसको अगर इसके पास ले जाऊं तो ये दूर हो जाएगा, वरीड नाम का पार्टिसिपल है ना ड्राइवर से, और मैं वरीड को पास में लाया तो ये दूर हो गया। किसी को तो पास में रखना ही पड़ेगा ना, ऐसा तो नहीं है यहाँ दोनों को चिपका दूं, वरीड भी लिख दूं एब्सटेनिंग भी लिख दूं, नहीं हो सकता ना। बस यही सिंपल सा रीज़न है। वरीड वाला हमने पूरा फ्रेज, पार्टिसिपल फ्रेज ड्राइवर्स के लिए पहले रख दिया, और एब्सटेनिंग वाला जो फ्रेज है, है ना, उसको हमने बाद में रख दिया। स्ट्रक्चर वही है, with truck drivers abstaining from work who are worried about the implications of section one zero six of the B N S. बाकी सब तो आपने देख ही रखा है, सब्जेक्ट है गवर्नमेंट, वर्ब है हैज़ प्रॉमिस्ड, और आफ्टर कंसल्टेशन वाला ये पूरा का पूरा एडवर्बियल फ्रेज ऑफ टाइम है, वर्ब के टाइम के बारे में बता रहा है। मज़ा आ रहा है सभी को? चलो लाइक दे दो वीडियो को, शेयर कर दो अभी से भाई। आपके लाइक्स और शेयर से ऐसी वीडियो मैं बनाऊं, अंदर से मोटिवेशन आता ना यार, जब आपको अच्छा लगता है, आपका प्यार मिलता है, तो इस कंटेंट को लाने का मेरा मन करता है। चलो अब और आगे बढ़ते हैं और सेंटेंस देखते हैं इसी तरह के। देखो ये सेंटेंस है, this bodes ill for the quality and tenor of democratic discourse ahead. ये चीज़ जो है बोर्ड इल करती है। बोर्ड इल करना क्या होता है भाई, डिक्शनरी में खोलो इस वर्ड को। बोर्ड का मतलब होता है प्रिडिक्ट करना, इंडिकेट करना। इल का मतलब होता है बीमार या ख़राब।
ये चीज़ जो है बीमारी को या खराबी को इंडिकेट करती है, और किसके लिए? गुणवत्ता यानी क्वालिटी के लिए, और टेनर के लिए यानी मिजाज के लिए। टेनर वर्ड को सर्च करो डिक्शनरी में, टेनर का मतलब होता है डिस्पोजिशन, मूड या मिजाज। और मिजाज है डेमोक्रेटिक डिस्कोर्स का, लोकतांत्रिक बातचीत का, जो देश में होती है डेमोक्रेसी को लेकर के। तो ये जो बात हुई है, जो भी बात है, वो उस बातचीत के मिजाज और क्वालिटी को ख़राब बताती है, उसको गलत इंडिकेट करती है। और ये काम कैसे होता है? Raising the likelihood of more turmoil with leaders on both sides attacking each other. Raise करते हुए लाइकलीहुड को, संभावना को। रेज का मतलब होता है उठाना या बढ़ाना, लाइकलीहुड का मतलब होता है पॉसिबिलिटी या संभावना। बढ़ाते हुए संभावनाओं को और ज़्यादा टर्मोइल की, और ज़्यादा अफरा तफरी की, डिसऑर्डर की जो है। अब देखो विद वाला फ्रेज आ गया लास्ट में, वही जो आपने सीखा था, with leaders on both sides attacking each other, साथ ही लीडर्स के अटैक करने के, दोनों तरफ वाले लीडर्स के एक दूसरे को, ईच अदर को। तो तीन हिस्से हैं इस आर्ट सेंटेंस के जो आपको अलग-अलग समझने हैं और एक साथ उनको बिठाना है, ठीक है। पहला हिस्सा क्या है? इस कॉमा से पहले पहले वाला, इसमें दिस जो है सब्जेक्ट है, बोर्ड इल इसकी वर्ब है, समझ पाए ना इतना तो। अच्छा, ये जो कॉमा लग गया, इसके बाद में जो आप रेजिंग देख रहे हैं, रेजिंग, इसको बोलते हैं प्रेजेंट पार्टिसिपल। वर्ब की आईएनजी फॉर्म, इसके पहले is, am, are, was, were कुछ नहीं आ रहा होगा, अकेली पड़ी होगी, और इससे पहले कॉमा ज़रूर लगा होगा। अगर ये शुरू में आई तो फिर कॉमा की ज़रूरत नहीं है। मान लीजिए यहीं से सेंटेंस शुरू हो जाता फिर कॉमा ना लगता, बीच में आएगी तो कॉमा लेके आएगी। तो raising the likelihood of more turmoil, इस रेजिंग प्रेजेंट पार्टिसिपल का मीनिंग ये है कि एक एक्शन हो रहा है जो साइमल्टेनियस हो रहा है इस पहले वाले मेन वर्ब वाले एक्शन के साथ। जैसे आप पढ़ाई भी कर रहे हो और गाना भी सुन रहे हो, तो you are studying comma listening to music, गाना सुनते हुए, you are studying listening to music, समझ पा रहे हो? तो वैसे this bodes ill for the quality raising the likelihood of more turmoil. तो ये पूरा पार्टिसिपल फ्रेज आपने बना दिया, प्रेजेंट पार्टिसिपल फ्रेज बोलते हैं इसको, क्योंकि ये एक साइमल्टेनियस एक्शन को, ऑनगोइंग एक्शन को बताता है। लास्ट में क्या है? लास्ट में हमारी वही वाली स्ट्रक्चर विद वाली, ये सारा काम हुआ साथ ही लीडर्स के दोनों साइड के अटैक करने के एक दूसरे को, विद भी लगा हुआ है, एक नाउन भी आ गया लीडर्स, और साथ में अटैकिंग नाम का एक वर्ब का आईएनजी फॉर्म, जिसको आप चाहे तो पार्टिसिपल मान लें, चाहे विद प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट मान लें। एकदम चीज़ें क्लियर क्लियर समझ में आ रही होंगी अब आपको, है ना, कैसे सेंटेंस बने हुए हैं, अलग अलग हिस्से आपने पकड़ पकड़ के उनको जो है तोड़ तोड़ के अपने देख रहे हैं। जो वर्ड्स आपको नहीं आते, अगेन बार बार एक ही बात को मैं at the cost of repeating myself, जो वर्ड्स आपको समझ में नहीं आते हैं you will have to look up those words in a dictionary. Tenor को देखो, रेजिंग का मीनिंग नहीं पता तो ये देखो, टर्मोइल को देखो, डिस्कोर्स को देखो, दिन में 20 बार अगर डिक्शनरी नहीं खोल रहे हो और अगर आप रीडिंग में बहुत अच्छे नहीं हुए हो और फिर भी नहीं खोल रहे हो, अपने पैर पे आप खुद कुल्हाड़ी मार रहे हो। बिना डिक्शनरी के किसी ने अंग्रेजी नहीं सीखी, वोकैबुलरी को आपको डिक्शनरी से ही कवर करना चाहिए। अब ये मत पूछना सर कौन से वाली डिक्शनरी, आप जिस लेवल से शुरू कर रहे हो यहाँ तो सभी डिक्शनरीज बराबर हैं। 5 साल पढ़ने के बाद आपके दिमाग में सवाल आना चाहिए कि डिक्शनरी कौन सी लूँ, है ना। शुरू के 5 साल तो जो मिल जाए वही आपके लिए काफ़ी है। ऑनलाइन ऑफलाइन जो मिलती है यूज़ कर लो। चलो लास्ट सेंटेंस, सब चीज़ें मिक्स्ड हैं इसमें और इसमें मैंने एक प्यारी सी एरर भी डाली है, ठीक है। पहले स्ट्रक्चर देखते हैं इसकी क्या है। Accusing of widespread corruption by the opposition, the ruling government initiated investigations in an attempt to salvage its tarnished reputation while facing popular criticism. Accuse करते हुए, आरोप लगाते हुए बहुत बड़े लेवल के या वाइड स्प्रेड लेवल के करप्शन का, भ्रष्टाचार का, ऑपोजिशन के द्वारा, विपक्ष के द्वारा। कह रहा है ऐसा आरोप लगते हुए जो हमारी ये सरकार है ना, गवर्नमेंट है, देखो आरोप भी इस पे लग रहा है, साइमल्टेनियस सेक्शन है, वर्ब के आईएनजी फॉर्म से सेंटेंस शुरू हो गया, देख लो। आरोप लगते हुए ऑपोजिशन के द्वारा करप्शन का, हमारी सरकार ने उसी वक्त इनिशिएट कर दिया, शुरू कर दिया इन्वेस्टिगेशंस को या जांचों को। और क्यों किया? इन एन अटेम्प्ट टू, इस फ्रेज को आप चेक करोगे गूगल पे, इसका मतलब होता है इस कोशिश में या इस प्रयास में। तो इन्होंने इन्वेस्टिगेशंस को शुरू किया इस कोशिश में कि सेल्वेज किया जा सके या बचाया जा सके, बचाया कुचा बटोरा जा सके अपनी खराब हुई छवि को, टार्निश्ड रेपुटेशन को। रेपुटेशन यानी आपकी छवि, आपकी प्रतिष्ठा, आपका, है ना। और टार्निश्ड होता है जो तार तार हो गई हो, कटी छटी हो, खराब हो गई हो। तो ऐसा सरकार ने किया। अब ये सरकार ने किया कब? जब सरकार फेस कर रही थी वाइल फेसिंग पॉपुलर क्रिटिसिज्म को, पॉपुलेशन से आने वाले या आम आदमी से आने वाले क्रिटिसिज्म को। पॉपुलर का मतलब होता है जो लोगों से आया हो, या तो बहुत लोकप्रिय हो या लोगों से आने वाला हो, है ना, पॉपुलेशन से आने वाला हो। तो पॉपुलेशन से आने वाले क्रिटिसिज्म को फेस करते हुए, एक्यूजिशन का सामना करते हुए इन आरोपों का, सरकार ने खुद पे ही जांच बिठा दी ताकि अपनी रेपुटेशन को वो बचा सके। चलो अब इसकी स्ट्रक्चर देखो कैसे बना हुआ सेंटेंस। देखो जी, ये जो आपने अक्यूजिंग देखा शुरू में, ये है प्रेजेंट पार्टिसिपल, और आया किसके लिए? रूलिंग गवर्नमेंट नाम के सब्जेक्ट के लिए, सरकार के लिए। और सरकार जो है सब्जेक्ट, इसकी वर्ब है इनिशिएटेड। जब सरकार ने इनिशिएट किया था इन्वेस्टिगेशंस को शुरू किया था, जांच को। अच्छा, इनिशिएट क्यों किया? इनिशिएट किया इस मकसद से, in an attempt to salvage its tarnished reputation. ये जो पूरा आप रेड कलर में देख रहे हो, ये जो in an attempt to salvage, ये बता रहा है इस वर्ब के मकसद को, इसके रीजन को, ये बन जाएगा एडवर्बियल फ्रेज ऑफ रीजन, ठीक है ना। जो क्यों का जवाब दे, लॉजिक दे आपको, वो एडवर्बियल फ्रेज ऑफ रीजन बन जाता है। तो इस रीजन से इन्होंने इनिशिएट किया। और जब ये दोनों काम सरकार कर रही थी, अक्यूज भी हो रही थी और शुरू भी कर रही थी, तभी सरकार एक तीसरा काम भी कर रही थी। कोमा लगा के आपने उसको बताया है, अगेन पार्टिसिपल फ्रेज को यूज़ करते हुए वर्ब की आईएनजी फॉर्म को, और वो काम है फेस करना, सामना करना लोगों की आलोचना का। समझ पाए सेंटेंस की स्ट्रक्चर को? तीन तीन काम एक साथ हो रहे हैं। पहला काम है जो सरकार का मेन वर्ब है, इनिशिएट करना, और उसी वक्त सरकार अक्यूज भी की जा रही है और उसी वक्त सरकार खुद फेस भी कर रही है इस तरह के क्रिटिसिज्म का। अगर ये स्ट्रक्चर आपने पकड़ी, हाथों हाथ आपके दिमाग में एक चीज़ क्लिक करनी चाहिए कि सर सेंटेंस में कुछ गड़बड़ है। गड़बड़ कहाँ है, समझ में आई? देखो जी, गड़बड़ यहाँ है, सरकार आपका सब्जेक्ट है और दोनों पार्टिसिपल हमेशा सब्जेक्ट के ऊपर काम करते हैं, दो हो या तीन हो, पार्टिसिपल जो भी है, जो साइमल्टेनियस एक्शन दिखाता है, वो काम करता है सब्जेक्ट पे या सब्जेक्ट से काम करवाता है, ऐसा समझ लें। क्योंकि ये एक्टिव में लिखा हुआ है अक्यूजिंग वर्ब के आईएनजी फॉर्म, ये भी एक्टिव में लिखा हुआ है फेसिंग वर्ब के आईएनजी फॉर्म। तो ये तो ठीक है, सरकार फेस कर रही थी। क्या ये बताओ ये सही है क्या सरकार अक्यूज कर रही थी? सरकार अक्यूज कर रही थी, सरकार आरोप लगा रही थी या सरकार पे आरोप लग रहे थे? आरोप तो सरकार पे लग रहे थे। तो ये पार्टिसिपल तो गलत है भाई। मैं आरोप लगा रहा हूं और मुझ पे आरोप लग रहा है, दो अलग बातें हैं ना। आरोप लगाना एक्टिव में, आरोप लगना पैसिव में। तो कहने का मतलब क्या है, ये पार्टिसिपल की फॉर्म को हमें चेंज करना पड़ेगा। फॉर्म को चेंज करके कुछ ऐसा करेंगे कि ये पैसिव हो जाए और सरकार के ऊपर काम होने लगे। अब यहाँ पे आता है रूल गेम में, पिक्चर में, प्रेजेंट पार्टिसिपल अपनी पैसिव फॉर्म में। और प्रेजेंट पार्टिसिपल की पैसिव फॉर्म क्या होती है? बीइंग प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। समझ पाए? बी प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म से ही पैसिव बनता है, आपको पता होगा एक्टिव पैसिव जिन बच्चों ने अच्छे से कर रखे हैं। क्योंकि ये पार्टिसिपल है इसलिए बी की जगह बीइंग लिख देंगे और वर्ब की थर्ड फॉर्म लगा देंगे। और एक्चुअल में सेंटेंस ऐसा बनना चाहिए, being accused, being accused of widespread corruption, the government initiated investigations while facing popular criticism. तो जब भी आपको पार्टिसिपल मिले, आप उनकी किस दिशा में वो काम कर रहे हैं, उनका नेचर ज़रूर देखें। क्या वो सब्जेक्ट के ऊपर काम कर रहे हैं तो पैसिव बना दो, बीइंग प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। और अगर वो सब्जेक्ट से काम करवा रहे हो, सब्जेक्ट खुद काम कर रहा हो, जैसे यहाँ फेस कर रही है सरकार, तब वर्ब की आईएनजी फॉर्म से काम चल जाएगा। ठीक है। अच्छा, एक चीज़ और, प्रेजेंट पार्टिसिपल से पहले वाइल जो है ना, वाइल ये ऑप्शनल होता है। यहाँ भी प्रेजेंट पार्टिसिपल है, चाहे पैसिव में लगेगा, यहाँ भी आप वाइल लगा सकते थे, आपने यहाँ लगा दिया, चाहे दोनों जगह से निकाल दो। हाँ, पर दोनों जगह मत लगाना, दोनों जगह लगाओगे तो फिर वाइल वाइल दो बार आ जाएगा एक ही सेंटेंस में, थोड़ा अननेचुरल लगता है बोलने में और लिखने में। ठीक है, प्रेजेंट पार्टिसिपल से पहले आप वाइल चाहे तो लगाएं, चाहे तो छोड़ दें। दो आ रहे हैं तो एक जगह लगा दो, एक जगह छोड़ दो, दोनों जगह छोड़ दोगे तो भी चल जाएगा, इट्स एंटायरली ऑप्शनल। चलिए, कैसी लगी क्लास, यहीं रैपअप करेंगे। एक सेंटेंस मैं आपको दे रहा हूँ लास्ट में, जो आपने सीखा वही अप्लाई करना है। इसमें आपको मिलेंगी दो एरर्स, पार्टिसिपल स्ट्रक्चर में भी मिलेगी और विद वाली स्ट्रक्चर में भी मिलेगी। With the US back its military operations comma Israel has carried out targeted strikes in Lebanon and Syria. America के बैक करने के साथ ही, सपोर्ट करने के साथ ही इसके मिलिट्री ऑपरेशंस को इजराइल ने अंजाम दे दिया है, कैरी आउट कर दिया है, टारगेट लगा करके स्ट्राइक्स का, बहुत सारे हमलों का, जो लेबनान और सीरिया में जो है इजराइल कर रहा है। और ये कैसे कर रहा है? बीइंग किल्ड हिजबुल्लाह, मारते हुए हिजबुल्लाह को, हमास को और ईरानियन कमांडर्स को, यहाँ के लड़ाकों को, कमांडर्स को। ठीक है, मोटी मोटी एरर्स दिख गई होंगी, मुझे पता आपको ऑलरेडी देख चुके हो आप, फिर भी डालना कमेंट्स में जिन बच्चों ने पकड़ी हो, ना पकड़ी हो तो भी लिखना, सर हमें ये समझ में आया और ये समझ नहीं आया। नेक्स्ट क्लास में जो अभी तक सीखा है इसी को मिक्स करके आपको कुछ नई स्ट्रक्चर्स बताएंगे। अंटिल देन एक लाइक और एक शेयर।
जिन बच्चों को कोर्सेज की ज़रूरत है, एक्स्ट्रा क्लासेस की ज़रूरत है, you can take the benefits of the courses. Application को डाउनलोड करें, वाई टी ऐप को, आपको राइटिंग का, SSC का और बैंकिंग का, इनफैक्ट UPSC का भी कोर्स मिल जाएगा। अफोर्डेबल कोर्सेज है, मेहनत करना चाहते हैं तो ऐप को डाउनलोड करें, कमेंट सेक्शन में लिंक रखा गया है, you can take the benefits. चलिए, अंटिल then signing out.